गुरुजी, हर्ताली का तीज का व्रत इतना भारी होता है, करवाजोद का व्रत इतना भारी होता है, कि हम कुछ भी नहीं खाते, यहां तक कि मुक में जल भी आता है ना तो उसको भी हम निगल नहीं से. अब इतना भारी व्रत और सास्त्र कहता है, कि हर्ताली का तीज का उद्ध्यापन तो पहले होता है, हर्ताली का तीज का जो व्रत है, इसका उद्ध्यापन तो ना तो पहले हो है, पर इसका उद्ध्यापन ना तेरा वर्ष के पहले हो है, इसका उद्ध्यापन तो जब तक कन करना है तो तेरा वर्ष तक तो आपको प्रत करना ही पड़ेगा उसके बाद ही इसका उद्यापन तेरा वर्ष अगर आपके हो गए हैं बड़े प्रेम से बड़े आनंद से अब वर्ष तक जिस भाव से बाद का अगर कुछ जरूरी है तो उसमें सबसे ज़्यादा कुछ जजरूरी है तो शंकर भगवान जहां बेराजमान होते हैं उनके उपर पकाच कंजाओं का होना भत लगाराली तेल्म का ऊत्ली के आप यंद रेती हैं जलादारी यहां के सबढ़नारी लटकाना चाहिए प्रयास करना चाहिए कम से कम पाच माला उसमें होना जरूरी है और पास से ज्यादा भी लटका होगे चलेगा पर पास से कम नहीं हो पुले रहा हुआ पाच कौन-कौन है यह जया विशहरा शामदिवारी दौतली देव शंकर भगवान की पाच इससे अधि अगर आप लटका रहे हो तो शंकर भगवान की और भी बेटियों का वेक्याने मंसा है अशोक संदरी है शंकर भगवान की फुत्रिया नर्वदा जी का इसमन आ जाता है नर्वदा तो यह साथ बेटियों का तो आप ज्यादा लटका हुए चले जाएगा पर कम नहीं जैसे हर्ताली का तीश का जो उत्रियापन होता है उत्रियापन में सभसे मुख्थे चीज क्या होती है कि जो भी आ bettyします इ। और माला से ज्यादा होगा चलेगे कर पांशित